Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पे हम देखेंगे आज की हमें थर्टीन्थ January के The Hindu में क्या-क्या पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी राम मंदिर का यहाँ पे देखो दिखा रहा है कि PM begins special 11 day ritual, वो शुरू हो चुके हैं। राम मंदिर 22, अ, January, अ, के लिए जो होना है वो अभी 11 डे रिचुअल वो स्टार्ट हो चुका है। इजराइल ने defend, Israel defend the war at Hague. Israel ने डिफेंड किया है जो वॉर हुई है हेग में, अ, वहाँ के कोर्ट में। Long wait from Indian citizenship, मतलब एक यहाँ पे दिखाया गया है कि कुछ लोग थे जो श्रीलंका के रेफ्यूजी कैंप पे रह रहे थे और उन्होंने बहुत ही टाइम तक वेट किया इंडियन सिटीजनशिप के लिए। हम देखेंगे एक कर, एक एक करके कि हमें कौन सा, आ, कौन कौन सा पढ़ना है। तो पहला हमारा देखो यहाँ पे है कि Supreme Court refuses to stay law on selection of C C E C. तो ये क्या है, इस पे ध्यान देंगे। Bench issues notification to centre, list case for hearing the April petitioner says the act diluted earlier judgment of top court in the matter by replacing CJI. मतलब कि बेंच ने इशू किया नोटिस, ठीक है, किसको, सेंटर गवर्नमेंट को। क्या कहा, सेंटर को भेजा और list case for hearing April के मतलब जो लिस्टेड केस थे अप्रैल में हियरिंग के लिए, उन्होंने बोला कि जैसे पिटिशनर है, पिटिशनर ने कहा says act diluted earlier judgment, जो पिटिशनर जैसे पी आई एल फाइल किया जाता है, जो पिटिशन फाइल करता है, तो कहा जा रहा है कि पिटिशनर ऐसा कह रहा है कि एक्ट डाइल्यूट कर रहा है अपने अर्लियर जजमेंट को टॉप कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो भी मैटर रहा है उसमें, क्योंकि इसमें जब रिप्लेस कर दिया जाएगा सीजेआई को with a union cabinet minister in selection committee, मतलब कह रहे हैं कि अगर आप रिप्लेस कर देते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, अ, से उसको रिप्लेस आप कर देते हैं सिलेक्शन कमेटी में, तो ये डाइल्यूट कर देगा, किस चीज़ को डाइल्यूट कर देगा, जो अर्लियर जजमेंट है उस चीज़ को ये डाइल्यूट कर देगा। Petition argue that excluding the CJI has nullified the committee, और बोल रही है लाइन याद रखनी है, कह रहे हैं कि अगर आप सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटा देते हैं तो ये नलीफाई कर देगा किसको, कमेटी को, जो कमेटी बनाई गई है उसको ही नलीफाई कर देगा, क्योंकि बता रहे हैं कि लॉ जो है अगेंस्ट है concept of separation of power. तो यहाँ से हमें सेपरेशन ऑफ पावर, हालाँकि मैं ये उम्मीद करती हूँ कि बिगिनर्स को छोड़ करके, बिगिनर्स को अगर छोड़ दिया जाए तो I hope कि सबने लक्ष्मीकांत अच्छे से पढ़ रखी होगी, ठीक है। तो मैं एक चीज़ करूँगी, अभी देखो आर ओ आर ओ का कर रहे हैं, ठीक है, आर ओ आर ओ का जब कर लेंगे तो मैं आपको कोशिश करूँगी कि वन बाय वन सबके शॉर्ट चीज़ें, जैसे कि लक्ष्मीकांत बहुत बल्कि बुक है, उसमें से क्या-क्या पेज, क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखना है। जैसे सेपरेशन ऑफ पावर में भी किस तरीके के क्वेश्चन रिपीट होते हैं, आपको लक्ष्मीकांत में कौन से पेज पे क्या चीज़ें ध्यान देनी है, वो सब हम डिस्कस कर लेंगे, एक प्लेलिस्ट उसके भी तैयार कर लेंगे। पर अभी R O A R O की प्लेलिस्ट तैयार है और यूपी पी सी एस जिसको देना है उसकी लिस्ट में प्लेलिस्ट मैंने तैयार की है। जनरल हिंदी का वन वीडियो अपलोड हो चुका है 2021 का, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस हो चुका है। जनरल स्टडी के भी मैंने प्लेलिस्ट में आप जाओगे तो आपको कंटेंट जो है वहाँ पे मिल जाएगी, वहाँ से जाके उसको देखो। अब क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे आएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने फ्राइडे को डिक्लाइन कर दिया, decline to stay a new law which brushed aside a top court judgment to include, तो उसमें क्या था, इंक्लूड करने के लिए CJI of India as a member of high powered selection committee के मेंबर के तौर पे अपॉइंट करने के लिए, to appoint the chief election commissioner and election commissioner. ठीक है, तो मतलब क्या कहा जा रहा है <coughs> कि सिलेक्शन कमेटी, पहले पूरी पूरी बात आपको यहाँ से समझनी है। जैसे सिलेक्शन कमेटी है, किस लिए है ये कमेटी? अपॉइंट करने के लिए। किसको अपॉइंट करने के लिए? Chief election commissioner and election commissioner को अपॉइंट करने के लिए। क्या है ये? Selection committee. बात इसमें ये उठी है कि इसमें कहा जा रहा है कि CJI, chief justice of India को रिप्लेस कर देने की बात कही जा रही है कैबिनेट मिनिस्टर के द्वारा, कहाँ पे? सिलेक्शन कमेटी में। तो आपको पता चल गया, यहाँ से लाइनें आपको पता चल गई ना कि किस लिए ये बात हो रही है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर के लिए, और उनको अपॉइंटमेंट की बात कहाँ करी जाती है? सिलेक्शन कमेटी ही अपॉइंट करती है। ओके, अब क्या कहा जा रहा, how can we stay a statute. ठीक है, क्या बात कही जा रही है यहाँ पे? जस्टिस संजीव जो हैं, justice Sanjiv Khanna leading a bench comprising justice Dipankar Datta as petitioner Jaya Thakur. तो आपको यहाँ से पता चलेगा जो पिटिशनर है इस चीज़ की वो है जया ठाकुर, जो कि एक लॉयर है। ये बेंच की बात की जा रही है, however issued notice to Union of India and listed the case for hearing in April. Hearing की बात की गई है कि अप्रैल में होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और other election commissioner appointment selection condition of service and term of office act 2003 की बात अगर करी जाए, यहाँ से एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करने की ज़रूरत है, पूरी लाइन याद रखनी है आपको यहाँ से यहाँ तक। किसकी बात की जा रही है? Chief election commissioner, other election commissioner appointment condition of service term of office act 2023। कहा जा रहा है कि has diluted supreme court judgment, कि ये क्या कर रहा है, डाइल्यूट कर रहा है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को by replacing chief justice of India with union cabinet minister. Okay, इसमें कहा जा रहा है mister Thakur petition argued that the exclusion of CJI nullified. कह रहे हैं कि अगर आप एक्सक्लूड कर लेंगे, मतलब सीजेआई को वहां से हटा देते हैं उस कमेटी से, तो ये नलीफाई कर देगा कमेटी को। ओके, तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान देनी है, कई बार रिपीट हो गया है तो आपको ये इसी टॉपिक में, मतलब आप यहाँ देखो, यहाँ पे एक बार मैंने डिस्कस किया नलीफाई का, फिर यहाँ पे डाइल्यूट का डिस्कस किया कि नलीफाई हो जाएगा। ओके, फिर यहाँ पर डिस्कस किया तो आप याद रखो कि किस प्रोसेस में कि कहा जा रहा है कि अगर आप सीजेआई को रिप्लेस कर देते हैं, किससे रिप्लेस करने की बात हो रही है? कैबिनेट मिनिस्टर से, यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर से, तो सिलेक्शन कमेटी क्या हो जाएगी? नलीफाई हो जाएगी। Prime minister and his nominee cabinet minister would also be the deciding factor. वो भी क्या होंगे? डिसाइडिंग फैक्टर। ऐसा ठा, मिस ठाकुर जो पिटीशन फाइल किया है उन्होंने बोला है, advocate Varun Thakur, through advocate Varun Thakur उन्होंने बोला है, ये चीज़ अपनी बात रखी है। Institution supporting constitutional democracy must have independent mechanism for appointment of head and members. Correct बात है, ये चीज़ मैं भी मानती हूँ। देखो सेपरेशन ऑफ पावर कॉन्स्टिट्यूशन में है, अब सब चीज़ों को नहीं डाइल्यूट कर सकते। करेक्ट बात, क्यों? क्योंकि देखो जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, तभी तो हमें ये उम्मीद रहती है कि हमें न्याय मिलेगी। अगर हर चीज़ एक ही संस्था कर रही है तो लूप होल के चांसेस बढ़ जाते हैं, एज you know. तो अगर इंडिपेंडेंट रहे मैकेनिज्म है ऑलरेडी अपॉइंटमेंट के लिए हेड एंड मेंबर्स को, तो फिर से उसमें मिनिस्टर्स इंक्लूड करना I don't think so कि ये बेटर ऑप्शन है, जो कि पिटीशन भी, पिटिशनर जो है वो भी ये कह रही हैं यहाँ पे। They are compromising free and fair election, ठीक है। अब उसके बाद कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है फ्री एंड फेयर इलेक्शन, क्योंकि अभी क्या होता है इंडिपेंडेंट बॉडी है वो, वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन, क्योंकि देखो जब भी कोई डिसीजन लेता है अगर वो इंडिपेंडेंट बॉडी नहीं है तो वो दबाव में रहता है, वो सोचता है कि अगर उसने कुछ भी एक्शंस लिया तो उसके खिलाफ भी चीज़ें हो सकती हैं। ओके, आगे देखेंगे the law is against the very concept of separation of power. कह रहे हैं कि जो लॉ है वो क्या है, अगेंस्ट है सेपरेशन ऑफ पावर के, ऐसा सीनियर एडवोकेट विकास सिंह का कहना है। अनदर पिटीशन जो है गोपाल सिंह, उनका कहना है petition was filed by advocate on record Sanjeev Malhotra. आ, तो ये कह रहे हैं ask court to implement independent system of selection constitution, a neutral and independent selection committee for appointment of CEC and EC. तो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई हैं, ईसी और न्यू लॉ क्या है, क्या कहा जा रहा है, सब बातें यहाँ पे हो गई हैं। यहाँ से देखो पॉइंट ऑफ कंटेंशन की क्या बात है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे। कहा जा रहा है look at what the section seven, यहाँ पे सेक्शन सेवन एंड एट की बात करी जा रही है। EC and other election commissioner appointment condition of service and term of office act 2023 क्या कहता है कि सेक्शन सेवन मंडेट करता है इलेक्शन कमेटी को to consist of the prime minister, a union cabinet minister and leader of opposition और leader of largest opposition party in the Lok Sabha. Section eight क्या करता है, अलाउ करता है सिलेक्शन कमेटी को रेगुलेट करने के लिए उसके ओन प्रोसीजर को ट्रांसपेरेंट मैनर में and consider person other than those suggested by the search committee, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने क्या करी, पूरी चीज़ें यहाँ पे देख ली, ये वाला कि क्यों सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज़ किया to stay law on selection of E C E C and E C. I think ये चीज़ बेटर ऑप्शन मतलब डिसीजन लिया गया है, but let's see in future क्या होता है। नेक्स्ट आएंगे India's longest sea bridge. Sea bridge की बात हो रही है, नॉर्मल ब्रिज की नहीं। तो इंडिया के longest sea bridge which provide a link to Navi Mumbai, जो नवी मुंबई से लिंक होगा उसको इनॉग्रेट करा जाएगा, prime inaugurated by prime minister, inaugurate किया गया, ठीक है। देखते हैं पूरी बात। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया अटल सेतु, इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज। अब क्वेश्चन आ जाए इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज, तो आपको पता होना चाहिए नाम है उसका अटल सेतु, जो कि नवी मुंबई तक लिंक किया गया है और इसको इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया? Prime minister Narendra Modi. Also known as Mumbai trans harbour link, इसको मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक भी कहा जा रहा है। सिक्स लेन अटल बिहारी वाजपेयी, जो ये है, अटल, अटल सेतु कहा गया है इसको, will reduce two hour journey, दो आवर की जर्नी को कम कर देगा मुंबई से नवी मुंबई तक ट्वेंटी मिनट्स राइड में। Okay, unveiling the bridge the prime minister said inauguration of Atal Setu, नाम याद रखना है अटल सेतु के, भूलना नहीं है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है अटल सेतु, या फिर कोई किसी अदर पीसेस एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, क्योंकि इंडिया का लॉन्गेस्ट बता दिया गया है, इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है, तो ऑब्वियसली पूछा जा सकता है। क्या कहा जा रहा है? Inauguration of Atal Setu shows India's infrastructure power. ये इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है चीज़ें उसको दिखाएंगी। Pro prowess and underscores the country's trajectory towards Viksit Bharat. ठीक है, टोटल लेंथ की बात करें 21.8 किलोमीटर एंड 16.5 किलोमीटर है over the Arabian Sea. Okay, length की बात यहाँ पे की जा रही है। ब्रिज जो है, bridge built with Japanese assistance, ये जापानीज असिस्टेंस के साथ बनाई गई है, सहायता के साथ। Will open for public commute from Saturday. Saturday यानी कि आज से ये पब्लिक के आने जाने के लिए खोल दी गई होगी। Prime Minister also lay the foundation stone for multiple development project worth more than 12,700 crore in Navi Mumbai. वहाँ पे भी चीज़ें करी जा रही हैं, जैसे कि उसमें रोड है, रेल कनेक्टिविटी। इसके बाद फिर क्या कहा जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर उद्धव और ये सब, ये पॉलिटिकल चीज़ें हमें नहीं जाननी है। यहाँ से बस ये जानना है इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज जो है आ, वो है अटल सेतु, जो कि नवी मुंबई तक लिंक किया गया है। तो ये याद रखना है यहाँ से। नेक्स्ट आ जाएंगे, नेक्स्ट हम देखेंगे और कौन सा हमें पढ़ना है। यहाँ पे देखो एक है, people of Bengal should stand up for secularism, ऐसा अमर्त्य सेन जी ने कहा है कि नोबल लॉरियट मतलब नोबल प्राइज़ इनको मिल चुका है, नोबल लॉरियट एंड इकोनॉमिस्ट जो अमर्त्य सेन जी हैं, उन्होंने क्या बोला है कि पीपल जो हैं मतलब बंगाल के लोग हैं उनको सेकुलरिज्म की बात करना चाहिए, not make the mistake of letting the state lose force of religion neutral politics. ठीक है, तो उसकी सेकुलरिज्म की बात यहाँ पे आ, उनके द्वारा कही गई है। और major issue in Bengal today is to stand up for the secularism which needs strong defense. Some uh, sometimes it does not get despite the long secular tradition of the religion. Bengal need a politics that is in independent of religion and secularism. ठीक है, तो उसकी बात यहाँ पे कही जा रही है। नेक्स्ट हम देख लेंगे और क्या बातें हैं। Next, India Saudi Arabia discuss defence tie. तो इंडिया और सऊदी अरेबिया ने क्या डिस्कस किया है? डिफेंस टाइज को डिस्कस किया है जॉइंट ट्रेनिंग में। India and Saudi Arabia discuss किया है enhance navy to navy cooperations के बारे में, joint training and opportunities, joint venture defence production के लिए। और यहाँ पे थर्सडे को क्या हुआ है, बात हुई है navy chief Hari Kumar and chief defence staff general Anil Chauhan के बीच में। ये जो डिस्कशन है वो on the issue of mutual strategic interest पे हुआ है, बायलेटरल डिफेंस कॉरपोरेशन पे बात की गई है और अपॉर्चुनिटीज़ की बात की गई है जॉइंट वेंचर के लिए, defence production and technology collaborations के लिए और जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग के लिए। तो ये सब पे बातें करी गई हैं सऊदी अरेबिया एंड इंडिया के बीच में। और क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, in discussion with Amit, in discussion with किसके साथ डिस्कशन हुआ है यहाँ पे देखो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, एडमायरल आर हरि कुमार और जो ये कुमार हैं उनसे जब डिस्कशन किया गया, the two discussed collaborative mechanism and measure further strengthen cooperation किस पे, नेवी के लेके कहा गया। The extent visit in chief of staff Royal Saudi Naval Force is aimed to increase naval cooperation between two natives and renewed the sense of commitment of two friendly maritime neighbor. ठीक है, तो ये बात है। ये editorial पे लॉर्ड राम फ्रॉम मंदिर टू मोर इम्पॉर्टेंट राज्य, इसकी बात यहाँ पे की गई है कि किस तरीके से वहाँ पे बाबरी मस्जिद डिस्प्यूट था। उसके बाद आ, ये यहाँ से देखो राउंड ऑफ मीडिएशंस की बात की जाए, मीडिएशन की, तो बोला जा रहा है कि fortunately India has progressive peace of legislate in the form of place of worship Special Provision Act 1991 hereinafter the act which prohibits किस चीज़ को? Conversion of any place of worship from its state of existence at is the fifteenth day of August 1947। तो यहाँ से ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो गई है। This was formulated to prevent such dispute from shredding this country. The only exception in the legislature was Babri Masjid Ram Janmabhoomi dispute in Ayodhya, जो अभी हुआ है डिस्प्यूट में। और फिर अभी क्या बोला गया है कि Ram temple is now reality, but most important then is uh, then this is ensuring that religious dispute do not recur in India and for all to follow the dharma of Ram Rajya. Ram Rajya और ये सब की बातें बहुत की जा रही हैं इस समय। नेक्स्ट आ जाएंगे, नेक्स्ट और देखेंगे और कौन सा हमें पढ़ना है। वर्ड वाले पे आगे हैं तो इसमें है Hamas is guilty of genocide, Israel ने बोला है हेग कोर्ट में। तो ये लाइन याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है कि accused of committing genocide against Palestine, Israel insisted at United Nation highest court को फ्राइडे को कहा है कि वॉर इन गाजा, जो गाजा में वॉर हुआ है, was legitimate defence of its people and said instead that Hamas was guilty of genocide. क्या बोला इन्होंने कि हमास गिल्टी है जेनोसाइड का। तो ये लाइन याद रखनी है। और कहाँ पे कहा गया? हेग कोर्ट में। Japan launches spy satellite, Japan ने स्पाई सैटेलाइट लॉन्च किया है मॉनिटर करने के लिए नेबरहुड को, जो कि जापान ने सक्सेसफुली क्या कर लिया है, लॉन्च कर लिया है। Rocket carrying government intelligence gathering satellite Friday को मिशन है कि watch movement at military sites in North Korea. North Korea military जो चीज़ें हैं, साइट्स हैं, उसको क्या करने के लिए, वॉच करने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए रिस्पॉन्स नेचुरल डिजास्टर के। एच टू ए रॉकेट जो है वो लॉन्च किया गया है Mitsubishi heavy industrial industry limited के द्वारा। और यहाँ पे जो गवर्नमेंट कैबिनेट सैटेलाइट इंटेलिजेंस है सेंटर की और एम एच आई डिक्लेयर किया है कि ये लॉन्च जो रहा वो सक्सेसफुल हो गया है। Optical eight satellite successfully separate हो गया रॉकेट से एंड एंटर कर गया प्लान्ड ऑर्बिट में, मतलब जो प्लान ऑर्बिट थी इनकी वहाँ पे जाके वो क्या हो गया, एंटर कर गया उस पाथ में। और Japan began the satellite programme after North Korea, और ये नॉर्थ कोरिया के बाद उन्होंने ये मिसाइल जो है उसको जापान ने क्या किया था, Japan began the satellite programme, ये प्रोग्रामिंग जो इसकी है उन्होंने स्टार्ट कर दी थी जापान इन 1998। और इसका एम है सेट करना नेटवर्क ऑफ टेन सैटेलाइट, वो सेट करेंगे और इसमें क्या होगा, carrying radar that can operate at night और severe weather to spot and provide early warning possible missile launch. ठीक है, हीरोज की और ये सब की भी बात यहाँ पे सारी चीज़ें की गई हैं। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट और कौन सा पढ़ना हमको, बिजनेस वाला पेज आ गया, ये स्पोर्ट्स वाला। आई थिंक हमने ऑलरेडी सब कवर कर लिया, ठीक है। साइंस का पेज तो लास्ट में नहीं है, अब आके ही ऐड होने लगा है। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें आप, और अगर आप चैनल पर नए हैं लाइक करें वीडियो को, शेयर करें लोगों को, ढेर सारे लोगों को शेयर करें। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.